और यह सोचेगा, it is not possible, अपने आप के साथ बार बार बात करेगा, how is this possible, कि मेरा बच्चा अल्ला का हुकम माने और वो at loss हो, यह possible नहीं है, यही हो सकता है, maximum कोई मजाख उडा लेगा, तो वो मजाख तो अंबिया का भी उडाया गया, सहाबा का भी उडाया गया, तो कोई बा जाना कि कहीं उसको नौकरी नी मिलेगी, इंटर्शिप नी मिलेगी, तो अल्ला किसी ऐसे मोहौल से बचा रहा है, जहां पे शायद इस तरह के काम हो रहे हराम, जिसमें हमारा बच्चा फिट इन नहीं होता, तो अल्ला काला प्रोटेक्ट करता है आपको, और अल्ला काला आपको हर उस जगह पे लेके जाएगा और आपके बच्चे को लेके जाएगा जो हलाल जगह है, तो आपको अपने वैल्यू सिस्टम पे बहुत प्राउड होना है, बहुत फखर करना है, अपने आपको बार बार ये मैसेज देना है, ममता को थोड़ी देर के लिए बंद कर करना है, जेल करना है, कि कोई बात दी, अगर मुझे लग भी राह है और आपको लोग बार बार आके बताएंगे, पता है तुम्हारा बच्चा मिस्फिट हो जाएगा, वो पता है फुलाँ का बच्चा था उसके साथ ये हुआ और फिर ये हुआ, आपको बड़ी खौफना कहानिया सुनने को बिलेगे, लेकिन अगर आपने तरीका सही इख्तियार किया, और इंशाला हम बहुत से तरीकों पे इन दो हफ्तों में बात करेंगे, आपने तरीका सही इख्तियार किया, आपको इंशाला प्रॉब्लम नहीं हो, बच्चों को confidence देने के लिए सबसे पहले आपके अंदर confidence होना चाहिए, आपके अंदर clarity होनी चाहिए, दूसरा ये कि आप उनको इस किसम की classes और set-up में regular लाइगे, देखें ये कोई rocket science तो नहीं है, ये तो दिल का जजबा है, so continuously अपनी doors को आपने देते रहना है, और clarity कितनी आप अपने अंदर रखेंगे और बच् इसी तरह से कई ऐसे functions होते हैं, जो हमें पता होता है, which are not right, हम उसमें खुद भी जाते हैं, बच्चों को भी ले जाते हैं, you have to take a stand somewhere, आपको बहादुर थोड़ा सा बनना पड़ेगा, दीन पे चलने के लिए, कि कई ऐसी जगे हैं, जो बिलकुल appropriate नहीं हैं, मैं वहां नही इमरान की आएत नबर ठीड़ी बाना आती है, कुल इनकुंतुम तुहिबून अल्लाहा फत्तबियूनी, आप कह दीजिए, अगर तुम अल्लाह से महबत करते हो, तुमेरी इत्बा करो, युहबिब कुम ल्लाह, खुद ल्लाह तुमसे महबत करेगा, वयागफिर लकुम ज जो चीज रसूल अल्लाह सallallahu alayhi wa sallam ने बताई, ये करनी है, ये नहीं करनी, डो इट, और ये डोंट डो इट, ये इतात होती है, कि आपको बताया जा रहा है, इतबाह क्या होती है, इतबा होती है कि आपका इतना ज्यादा मुहब्बत है आपको सुन्नत से इतने आप इंप्रेस्ट हैं रसूल अलाव सल्म की जात से कि आप हर वक्त उनके बारे में पढ़ते हैं उनकी तरह हर काम करते हैं आज के दौर में हमारे बच्चे अपने हीरोस को फॉलो करते हैं हम फैन्स होते हैं क्या करते हैं आपका बच्चा देखें उसने कारटून देखा और उसके बाद उसको वही फिगर चाहिए उसका बोलने का स्टायल भी वही होगा उसको अपने कमरे में वैसी ही बेड़ शीट चाहिए उसको अपनी वाल हेंगिंग में वो चाहिए बैग भी वो चाहिए लंच बॉक्स भी वो चाहिए और आप देखें हम इस चीज़ में कितनी प्राइड लेते हैं इवे अगर कभी बच्चा कोई बड़े-पार्टी करे तो वो भी वोंखिनी वाली थीम फॉल्लो करता है ये होती है स PUBG तो हमें इहाँ पर ड़किताएस इताएस से बढ़ के होती है सillar उसके इताए इताएस करो इंप्रेशन किसका सबसे जादा लोग रसूल अलाह अले वाले सलम का हम अपने बच्चों से कभी-कभी जब बात करते हैं कुरान और सुन्नत की तो हम उनको पुट आफ करते हैं हम बैठते हैं कैसे खा रही हूँ रसूल अलाह सलम ऐसे खाते थे यह क्या पहना हुगा है यह कुरान और सुन्नत के मताबिक है पिड़ी क्या खुद ही भोगत ना जाना हुगा नहीं उनको सुन्नत से मुहबबत सिखाना है उनको अपनी बातों से अपने कामों से बताना है इसको कहते हैं लाउड थिंकिंग काम करते करते तो हमें यह करने लेगी थी मुझे याद है रसूल अलब ऐसे करते थे मैंने का मैं ऐसे करते है मुझे ना बहुत गुस्सा आया बच्चों के सामने किसी के बारे में बात की वैसे बात करते करते बच्चे सुन रहे थे हमारी बात आज मुझे इतना उस्सा आया जो मासी थी टाइम पे नहीं आई फिर मैंने सोचा कि रसूल अलाशल सलम को जब उस्सा आता था माफ कर देते थे तो मैं भी माफ कर देते हम इन में से कितनी चीज़ें कर भी रहे होते हैं लेकिन हम उनको बच्चों के सामने वर्बली नहीं बोलते तो अपने बहुत से decision making जो आपके कुरान और सुनत के मताबिक है आप अपने बच्चों के सामने वर्बली बोलेंगे वर्बली उनके सामने इस तरह चोटे-चोटे pointers देंगे बच्चे आपके साथ गाड़ी में जा रहे है मामा तेज चला है मामा गाड़ी की जगाई आप पाफ करे आपने दिल में सोचा कोई बात दि कोई और ज़ादा तेजी में चलो उसने पाफ कर ली अप आप वर्बली बोलेंगे कोई बाद दी बेटा, रसूल इल्ला सल्म सब को रास्ता दे देते थे, अल्ला हमारे लिए खुद रास्ता बनाएगा, हम सुननत के मताबिक काम करेंगे, मैंने ये अल्ला के खातिर और अपने नभी की तबाह में छोड़ दिया, ये इतात और इतबाह के वर्ड्स आप करेंगे, चुलो मिलके हम अपने लिए एक पैकेज बनाते हैं, लेट्स डिसाइड के हमने कौन सा काम कैसे करना है, उसको एक अपने लिए वो बनाएं के हम एक ग्रुप हैं, हम मिलके सारी चीजों को एक्ट आउट करते हैं, जो भी हम प्लैनिंग करते हैं, इसी तरह से हम सुर्ल कलम में आता है, वाइनकाला अलाखुलु किन अजीम, और बेशक आप सालसलम आला अखलाख पर फाइस हैं, रसूल अलाख सालसलम में इस लिए भेजा गया हूं कि उन्दा अखलाख की तक्मील करूँ, अब बच्चे घर में बहुत से इसे काम कर रहे होते हैं, जो क ठीक नहीं होते, लेकिन हमने हर जगा बच्चों को यही बताने हैं, बच्चे लड़े हैं, एक नहीं आगे दूसरे की शिकायद काई, इसने मारा था, तो कोई बात नहीं, रसूल अलाख को कुछ भी कहता था, वो माफ कर देते थे, आप माफ कर दे, यह मैं कि उसको हर दफ का, कुरान और हदीश से आप है, अच्छा, लेकिन मेक फेसे, कभी किनों कहेंगे कि हमारी मामा ओवर्डोस करती है, रिलिजन की, कोई बात नहीं, आपने उनको बताना है, इन अ हेल्दी मैनर, कि आपके लिए क्या चीज एक्सेप्टिबल है, क्या चीज एक्सेप्टिबल यह नहीं जाता, लेकिन यही तो थ्रिल है, यही तो इकसाइटमेंट है, आज कलके बच्चे थ्रिल और एकसाइटमेंट को ही समझते है, अर्डिनलीन रश को समझते है, गेम उनकी ऐसी थ्रिलिंग, उनसे को यह क्या पाट वी, कि यह जो सारे करें वो किया, लेट्स बी य हें सो अरे यह करते हैं तो कुलो सारे आप सारों जैसे कपड़े पैंके जाना पसंद करेंगे आप तो कहते हैं मेरे तो कपड़े बी डिफरंट मेरे पाथ-डिफरंट ॏ ने उन्हीं का लॉजिक उन्हीं पर लोटाएं कि हम तो वो करेंगे जो कि अल्ला ताला के लिए यूनीक डिफ्रेंट अगर कोई नहीं भी कह रहा तब भी हम करेंगे ये उनको चैलेंजिस आपने थो करने हैं कि हम उन कामों को लेके चलेंगे ये सारी चीज़ जो है इसके साथ एक बड़ी खुबसूरत हदीस भी है जैसे ऐसी खुशखबरियां भी बच्चों को सुनाया करें रसूल अल्ला ताला जब किसी से महबबत करते हैं तो जिबराईल अल्यसलाम को कहते हैं कि तुम भी इसे महबबत करो फिर जिबराईल अल्यसलाम भी इसे महबबत करने लगते हैं और जिबराईल अल्यसलाम सारे आसमान वालों को आवाज देकर पुकारते हैं कि यह लोगों फलाँ शक्स या ला ताला महबबत करता है तुम भी इसे महबबत करो फिर सारे आसमान वाले से महब्बत करने लगते हैं और फिर वो महब्बत दुनिया पर उतार दी जाती है और फिर जमीन वाले भी से महब्बत करने लगते हैं यानि बच्चों को यह बहुत अच्छा लगता है कि कोई हमारी केर करे उनको बताएं कि हमें क्या फाइदा होगा बच्चों को महब कोई मुझसे शेर ही नहीं कर रहा है। मेरे फ्रेंड्स टीचर्स का मजाग वड़ा रहे थे, मैंने उनको मना कि हम मजाग नहीं उड़ाना किसी का। तो उन्होंने का अच्छा है, तो मला गो जो। इसे उसे अच्छा हुदे से मंने का अपकी गुगूट начse मेरे क्ली जो। बच्छे ह्ना को कालना क्या कहता है। तो उनको एसी लड़ेगातहा 와서 ब्लादाक्स पोलां। तो सारे उसके फ्रेंट बनेंगी, everyone would want to be his friend, ऐसे ही है न, उनसे कि आपको अच्छा लगेगा, ऐसा फ्रेंट जो आपके लड़ाई कर रहे है, मार रहे है, जूट बोल रहे है, पीन अच्छा लगेगा, तो हम किसी को नहीं इच्छा लगता, तो जब बच्चे के फिर मेरे द वो सापता मजाद इसलिए उड़ा रहे थे, क्योंकि भी उनकोई चीजे पता नहीं है,